Hello guys, my name is Pawan Nagar and you are watching ENMEDER. And in this video मैं आपको मेरी स्टडी के कुछ सीक्रेट्स बताने वाला हूँ कि जब भी मैं कोई टॉपिक पे अप्रोच करता हूँ या फिर मुझे किसी टॉपिक के Notes बनाने होते हैं तो मेरे माइंड के अंदर क्या चल रहा होता है, क्या मेरी पूरी की पूरी स्ट्रेटजी होती है किसी टॉपिक को पढ़ने की या फिर उस टॉपिक के Notes बनाने की। एंड देखिए, अगर कोई student इसका एक लाइन में आंसर चाहता है तो यार मेरा आंसर ये होगा कि मैं क्वालिटी पे बिलीव करता हूँ, क्वांटिटी पे नहीं। मतलब कि यार मैं जब भी कोई भी चीज़ पढ़ता हूँ ना तो मैं सोचता हूँ कि यार इसको इस तरह से कवर किया जाए कि मेरे सारे कॉन्सेप्ट क्लियर हो और जब भी मैं इस टॉपिक का रिवीजन करूँ ना तो मेरा रिवीजन एकदम स्पीडली हो। एंड अब मैं बात करता हूँ मेरी पूरी की पूरी स्ट्रेटजी पर या फिर बोल दीजिए प्लानिंग पर कि जब भी मैं किसी टॉपिक को पढ़ता हूँ या फिर उसके Notes बनाता हूँ तो क्या मेरी पूरी प्लानिंग होती है। एंड देखिए, मैं पूरी की पूरी प्लानिंग को आपको कुछ पॉइंट्स के अंदर बताऊंगा और वो सारे पॉइंट्स आपको यहाँ पर साइड में वन बाय वन दिखाई देंगे। एंड देखिए, अब हम स्टार्ट करते हैं कि वो पॉइंट्स क्या हैं। तो देखिए, सबसे पहले आ, मैंने मेरा माइंड सेट किया कि यार आज मुझे कोई टॉपिक पढ़ना है, मतलब मैंने कोई भी टॉपिक डिसाइड किया। एंड अभी हाल ही में मैं जॉन्डिस पर काम कर रहा हूँ, तो हम इस पूरी वीडियो में जॉन्डिस की बात करेंगे। ओके, मतलब जॉन्डिस का एग्जांपल लेके बात करेंगे। तो मैंने डिसाइड किया कि यार मुझे जॉन्डिस पढ़ना है और मैं टेबल चेयर पे बैठ गया। ओके, तो फर्स्ट पॉइंट आपको दिख गया होगा कि टॉपिक नेम मैंने डिसाइड किया। एंड उसके बाद टॉपिक नेम डिसाइड करने के बाद मेरे दिमाग में आता है कि यार मैं जॉन्डिस को कहाँ कहाँ पढ़ता हूँ, कौन कौन से सब्जेक्ट्स के अंदर पढ़ता हूँ। तो फिर मैंने सोचा कि यार फर्स्ट ईयर में मैंने इसे फिजियो में पढ़ा था, थोड़ा बहुत मैंने बायोकेमिस्ट्री के अंदर भी पढ़ा था, सेकंड ईयर में कहाँ पढ़ा था मैंने इसको पैथोलॉजी के अंदर, थर्ड ईयर छोड़िए फोर्थ ईयर के अंदर मैंने कहाँ पढ़ा था इसे मेडिसिन के अंदर, पीडियाट्रिक्स के अंदर और सर्जरी के अंदर। मतलब इतनी सारे सब्जेक्ट्स के अंदर हम मतलब हम जॉन्डिस पढ़ते हैं। तो मैं क्या करता हूँ, मैंने इन सभी सब्जेक्ट्स की बुक ली और इन सभी सब्जेक्ट्स की बुक से मैंने जॉन्डिस को पढ़ा। और देखिए, जब भी मैं कोई भी बुक पढ़ता हूँ ना तो मेरी तीन स्ट्रेटजी होती है या फिर बोल दीजिए मेरे दिमाग में तीन पॉइंट होते हैं। सबसे पहला पॉइंट होता है कि यार सभी बुक्स से, I mean सभी सब्जेक्ट्स की बुक से एक ही टॉपिक को पढ़ो, यानी कि जॉन्डिस को पढ़ो, और उसमें आप ये समझो कि यार इस बुक ने कैसे समझा रखा है, इस वाली बुक ने कैसे समझा रखा है, इस वाली बुक ने कैसे समझा रखा है। मतलब आपको उसका समझाने का तरीका समझना है बुक बुक पढ़कर। Okay, and second second point मेरा होता है कि यार उस टॉपिक के इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या क्या हैं। और थर्ड पॉइंट के अंदर मैं देखता हूँ कि यार इसमें से, इस टॉपिक में से कहाँ से क्वेश्चंस आने के चांसेस मैक्सिमम होते हैं। तो Overall मैंने तीन बातें बता दी कि जब भी मैं कोई भी बुक पढ़ता हूँ तो ये तीन बातों पर सबसे ज़्यादा फोकस करता हूँ। एंड चलो मैंने सारी बुक्स पढ़ ली, उसके बाद मेरी जो अगली स्टेप होती है वो होती है गूगल।
मतलब कि यार मैंने जो टॉपिक डिसाइड किया था और मैंने एक जॉन्डिस का एग्जांपल लिया था, तो मैं जॉन्डिस को गूगल सर्च करूँगा और वहाँ से भी पूरा का पूरा पढ़ूँगा। एंड जब मैं कोई भी टॉपिक को गूगल से पढ़ता हूँ तो वहाँ पर भी मेरी वही तीन स्ट्रेटजी होती है जो मैंने बुक पे अप्लाई की थी। मैंने बुक को कैसे पढ़ा था? तीन पॉइंट को फोकस करके, क्या करके, किस तरह से समझा रखा है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स क्या क्या हैं और क्वेश्चंस कहाँ से पिकअप होते हैं, या फिर बोल दीजिए प्रीवियस फाइव ईयर टेन ईयर में कहाँ से क्वेश्चंस पिकअप हुए हैं उस टॉपिक के अंदर। इन तीन पॉइंट को फोकस करके मैं बुक पढ़ता हूँ। तो मैं इन्हीं तीन पॉइंट को फोकस करके गूगल पर सारा का सारा कंटेंट देखता हूँ उस टॉपिक का कि यार कैसे समझा रखा है, क्या क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं और क्या क्या क्वेश्चंस आए हुए हैं। ओके, तो मैंने बुक्स पढ़ ली, उसके बाद मैंने गूगल से ही पढ़ लिया। उसके बाद मेरी नेक्स्ट स्टेप आती है खुद के हैंड रिटन Notes बनाना, क्योंकि यार मैंने बुक से पढ़ लिया, गूगल से पढ़ लिया एंड उस सारी नॉलेज को मैं फिर अपनी खुद की लेमैन लैंग्वेज में, जो मुझे कंफर्ट लैंग्वेज लगती है, उस लेमैन लैंग्वेज में मैं कॉपी पेन लेता हूँ और वहाँ पर अपने खुद के Notes बनाता हूँ उस टॉपिक के। और देखिए मेरे लिए Notes बनाना ज़रूरी भी है, क्योंकि अगर मैं बिना Notes बनाए ऐसे ही जय बजरंगबली करके एग्जाम में निकल गया और मुझे वहाँ पर जॉन्डिस पे क्वेश्चन मिल गया, तो मैं वहाँ पर यही सोचूंगा कि यार पढ़ तो रखा है बट पढ़ा कहाँ है, फिजियोलॉजी के अंदर पढ़ा है, मेडिसिन में पढ़ा है, पैथो में पढ़ा है, सर्जरी में पढ़ा है, कहाँ पढ़ा है। ओके, तो Overall न्यू है कि यार Notes मैं हर टॉपिक के ज़रूर बनाता हूँ लेमैन लैंग्वेज के अंदर। ओके, ये हो गया। उसके बाद देखिए, चलो ठीक है, मैंने मेरे खुद के Notes बना लिए बुक से पढ़ के और गूगल करके। तो अब इस बात की क्या गारंटी है कि यार जो मैंने Notes बनाए हैं वो एकदम परफेक्ट Notes हैं? तो देखिए इसके लिए मैं करता हूँ क्रॉस चेक मेरे खुद के कंटेंट को। एंड क्रॉस चेक के लिए मैं तीन पॉइंट फॉलो करता हूँ, मतलब क्रॉस चेक में तीन पॉइंट के अंदर करता हूँ। सबसे पहले मैं करूँगा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सोल्व, मतलब मैंने पूरा जॉन्डिस पढ़ लिया एंड फिर मैं पाँच साल दस साल के क्वेश्चन सोल्व करूँगा और मैं देखूँगा कि मेरे उस चार्ट से वो क्वेश्चन सोल्व हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं। सेकंड पॉइंट में क्या करूँगा, डिस्कशन, मतलब कि यार मेरी जिससे बनती है या फिर जो मेरे साथ कंफर्ट होता है, मैं उससे बोलता हूँ कि यार आप भी जॉन्डिस पढ़ के आइए, मैं भी जॉन्डिस पढ़ता हूँ, फिर बाद में अपन दोनों डिस्कस करेंगे ताकि दोनों का टॉपिक क्लियर हो जाए। एंड थर्ड पॉइंट मैं क्या करता हूँ, क्वेश्चन एंड आंसर्स, मतलब कि जिससे मैं डिस्कस करता हूँ उसी से मैं बोलता हूँ कि यार आप मुझसे कुछ क्वेश्चंस कीजिए, मैं आपसे कुछ क्वेश्चंस करता हूँ, ताकि वही दोनों का टॉपिक क्लियर हो। तो Overall न्यू है कि मैं इन तीन पॉइंट को फॉलो करते हुए कौन-कौन से प्रीवियस ईयर पेपर सोल्व करना, डिस्कशन करना और क्वेश्चन एंड आंसर करना, इन तीनों पॉइंट के साथ मैं मेरे पूरे के पूरे बनाए हुए कंटेंट को क्रॉस चेक करता हूँ कि ये कंटेंट दमदार है या नहीं है, ये मेरे लिए एग्ज़ाम में काम आएगा या नहीं आएगा। ओके, एंड ऑफ कोर्स यार जब मैं पूरा का पूरा क्रॉस चेक करूँगा तो मुझे कुछ ना कुछ कमी लगेगी। मैं सोचूंगा कि यार मैं इसमें दो पॉइंट और ऐड कर देता हूँ, इस पॉइंट को ऐसे नहीं यार इस तरह से लिखते हैं ताकि ये और भी सिंपल हो जाए। ओके, और सिंपल होगा तो ऑफकोर्स यार रिवीजन करने में आसानी होगी ना। देखिए मैं ये सारा काम क्यों करता हूँ कि यार जब भी मैं मेरे बनाए हुए चार्ट का रिवीजन करूँ ना तो मुझे उसमें टाइम ना लगे, 15-20 मिनट में मेरा पूरा जॉन्डिस क्लियर हो जाए। और 15-20 मिनट में जॉन्डिस तो क्लियर होगा ही, उसी के साथ फिजियोलॉजी का पार्ट क्लियर होगा, पैथोलॉजी का पार्ट क्लियर होगा, मेडिसिन का, सर्जरी का, पीडिया का सारा पार्ट मेरा क्लियर हो जाए। ओके, तो क्रॉस चेक के बाद ऑफकोर्स मैंने बोला ना कि मैं क्रॉस चेक के बाद मुझे कमियां लगेगी तो फिर मैं अपडेट करूँगा। तो अगला पॉइंट वही है कि अपडेट चार्ट, मैं अपने चार्ट को अपडेट करता हूँ एंड फिर इसी चार्ट को मैं फर्दर, मतलब छः सात दिन हो गए, मतलब मैंने चार्ट बनाया, चार्ट कंफर्म हो गया, उसके बाद छः सात दिन बाद मैं दोबारा रिवीजन कर लूँगा। क्योंकि यार रिवीजन एक बहुत ही मस्ट चीज़ होती है। अगर मैं खुद रिवीजन ना करूँ तो सात दिन बाद मेरे दिमाग में जो टॉपिक का चार्ट मैंने बनाया है वो ओनली बीस या तीस परसेंट रह जाएगा, और पंद्रह बीस दिन हो गए तो पूरा पूरा चार्ट ही रेज हो गया। तो वही यार रिवीजन मैं टाइम टू टाइम करता हूँ। तो I hope आपको आ, मेरी पूरी की पूरी स्ट्रेटजी में मज़ा आया होगा। एंड मैं आपको एक बार स्पीडली बता देता हूँ। सबसे पहले मैंने क्या किया, टॉपिक डिसाइड किया कि मुझे क्या पढ़ना है। सेकंड पॉइंट पे मैं कहाँ आया कि वो टॉपिक अदर सब्जेक्ट्स में कहाँ कहाँ पर है। थर्ड पॉइंट पे मैं आया बुक्स पे कि जिन जिन सब्जेक्ट्स में वो टॉपिक है मैं उन सभी की बुक्स पढ़ता हूँ। उसके बाद फोर्थ पॉइंट यानी कि गूगल, कि यार वो टॉपिक, उसी टॉपिक को मैं गूगल पे सर्च करूँगा और वहाँ से भी पढ़ूँगा। एंड अगला पॉइंट आता है सेल्फ Notes बनाना, कि बुक से मैंने जो भी कंटेंट पढ़ा, गूगल से मैंने जो भी कंटेंट पढ़ा, उसको मैं लेमैन लैंग्वेज या फिर बोल दीजिए सिंपल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता हूँ और फिर खुद के नोट बनाता हूँ। एंड उसके बाद अगला पॉइंट है क्रॉस चेक, मतलब कि यार मैंने जो खुद का कंटेंट बनाया है वो दमदार है या नहीं है, उससे क्वेश्चन सोल्व होंगे या नहीं होंगे, तो उसके उसके लिए मैं क्या करता हूँ, क्रॉस चेक। एंड जब मैं क्रॉस चेक करूँगा तो यार मुझे मेरे Charts में कुछ करेक्शंस लगेंगे, मैं सोचूंगा कि कुछ ऐड कर दूँ, कुछ हटा दूँ। तो Overall मैं क्रॉस चेक करने के बाद मैं अपने बनाए हुए चार्ट को दोबारा अपडेट करता हूँ, री अपडेट करता हूँ और फिर फाइनली वही मेरा चार्ट होता है। And last and final point revision, वो तो इंपॉर्टेंट चीज़ है यार, चार्ट बना लिया मैंने, अगर मैं उसे रिवीजन ना करूँ तो ऑफकोर्स भूलूंगा ही सही। ओके, तो हमारी वीडियो यहीं पर फिनिश होती है। एंड यार अब भी आपके दिमाग में कोई भी डाउट है तो आप हमसे एकदम ओपनली पूछ सकते हैं। एंड यार अगर वीडियो में दम लगा हो तो इस वीडियो को लाइक और इस वीडियो को शेयर करके ज़रूर जाना। बाय।